हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप whatsapp से number को delete कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, whatsapp से number अगर आपका कोई भी whatsapp में है और आप चाह रहे हैं उस नंबर को delete करना, तो कैसे delete करना है आज के वीडियो में सीखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएगा। तो चलिए यहाँ अपना whatsapp application आपको सबसे पहले ओपन कर लेना है। तो ये रहा मेरा whatsapp application, इसको हम ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पे आप चाहते हैं किस नंबर को delete करना, ओके, तो हम चाहते हैं यहाँ पे हम अपने whatsapp में ये वाला नंबर हमारा जो लिखा हुआ है फर्स्ट में फारिक जो लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा, इस नंबर को हम चाहते हैं delete करना। तो इसको delete करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिलीट का जो ऑप्शन यहाँ पे delete करेंगे तो यहाँ से तो ये डिलीट हो जाएगा और ये आपका चैट वगैरह सारा क्लियर होएगा, यहाँ से डिलीट हो जाएगा। लेकिन आपका जो गैलरी से है वो डिलीट नहीं होगा, यानी कि जो भी आपने नंबर जहाँ पे सेव किया है वहाँ से नंबर सेव डिलीट नहीं होगा। क्योंकि यहाँ से जब आप कॉलर डायलर पैड आपका अपना ओपन करना है, ओपन करने के बाद यहाँ पे उस नाम को जो आप सर्च करेंगे जिस नाम को अभी आपने delete किया है तो वो नाम आपके मोबाइल में रहेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसको delete करने के लिए क्या करना है, इसके ऊपर हल्का यहाँ पे देखिए ये जो है और यहाँ पे जो एफ लिखा हुआ है बड़ा सा, जो भी आपके नाम का लेटर होगा उसके नाम के लेटर से हिसाब से वो यहाँ पे जो बड़ा सा आइकन दिख रहा है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे जो पेज है वो इस तरीके से डिटेल में खुलेगा। अब यहाँ पे चाहते हैं इस नंबर को हम delete करना, तो delete करने के लिए यहाँ पे स्टार वाला आइकन है, उसके बाजू में थ्री डॉट है, इस थ्री बिंदु में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फर्स्ट में आप देखिएगा डिलीट का ऑप्शन है, ये डिलीट में आपको क्लिक करना है। आपसे पूछेगा कि this contact will be permanently delete from your device से करना चाहते हैं, तो हम डिलीट का ऑप्शन में क्लिक करेंगे और ये हमारा जो था वो हमारा नंबर, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा number this contact does not exist, तो हमारा नंबर अब फारिक नाम से जो हमने ऐड किया था वो दूसरा वाला नंबर, ये दूसरा नंबर हमारा है तो वो डिलीट हो गया है। तो इस तरीके से दोस्तों delete कर सकते हैं अपने मोबाइल में whatsapp का नंबर को। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।